सलमान खान के धमाकेदार शो BIG बॉस सीजन 16 में इस दिन रोजाना लड़ाई झगड़े देखने को मिल रहे हैं, जहां पिछले वीक अर्चना और शिव ठाकरे में जमकर झगड़ा हुआ था, तो वहीं इसी वीक शालीन भनोट और एमसी स्टैन आपस में भिड़ गए हैं, लेकिन उनकी इस लड़ाई में शिव ठाकरे भी कूद पड़े हैं। बताया जा रहा है कि झगड़े के बीच ही शिव ने शालीन भनोट की गर्दन तक पकड़ ली थी। इस बात को लेकर लोगों में नाराजगी देखने को मिल रही है। वहीं अब गौहर खान ने भी शिव ठाकरे पर निशाना साधा है। इसके साथ ही उन्होंने बीते दिन की लड़ाई में शालीन भनोट को क्लियरली तौर पर सपोर्ट किया है। गौहर ने शिव ठाकरे द्वारा शालीन भनोट की गर्दन पकड़ने पर नाराजगी जाहिर की है। साथ ही एमसी स्टैन को भी आड़े हाथों लिया है। गौहर खान ने अपने ट्वीट में लिखा है, शिव ने वाकई में शालीन का चेहरा पकड़कर उसे पीछे की तरफ धक्का दिया गर्दन के पास, तो क्या शिव को खुद को बाहर नहीं निकालना चाहिए? शालीन ने कल कुछ गलत नहीं किया था, उसे स्टैन ने फिजूल में गाली दी। उसकी भाषा पहले से ही खराब है, इसका पूरा ग्रुप ही बदमाशों से भरा है। भला आपको बता दें, गौहर खान के अलावा राहुल वैद्य भी एमसी स्टैन और शिव ठाकरे के खिलाफ नजर आ रहे हैं और सोशल मीडिया पर तो लगातार शिव ठाकरे और एमसी स्टैन के खिलाफ ट्रोलिंग की जा रही है। बिग बॉस से जुड़ी हर खबर पर हम आपको अपडेट देते रहेंगे, लेकिन तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।